तो दोस्तों, क्या आप अपने iPhone 13, 14 या किसी भी iPhone में से जो डाटा है वो ट्रांसफ़र करना चाहते हैं अपने pc में, जो windows का pc होता है, बट आपको अभी तक ये करेक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं पता कि किस तरीके से डाटा ट्रांसफ़र करते हैं, स्पेशली बड़ी फाइल्स, बहुत बड़ी फाइल्स जो कि चार जी बी से ऊपर की होंगी, पाँच जी बी, दस जी बी या पंद्रह जी बी की। तो यहाँ पर हमारे पास है जिसमें हमने फाइल्स अपनी जो भी हैं सेव कर ली हैं, उसको हम ट्रांसफ़र करने वाले हैं। और ये आपको मैं सबसे ईजी मेथड बताने वाला हूँ, सबसे फास्ट मेथड बताने वाला हूँ। अगर आपने अभी तक ये चीज़ नहीं समझी है तो आज की वीडियो आपको ये बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है। इसके लिए आपको क्या चाहिए होगा, इसके लिए आपको चाहिए गाइज ये ये चीज़ चाहिए जो कि हमारी lightning to type C cable. अगर आपके पास जो pc है उसमें टाइप सी स्लॉट नहीं है तो आप USB to lightning cable भी यूज़ कर सकते हो। और अगर आप ये मेरी वीडियो 2023-24 में, अब ये 2022 का दिसंबर चल रहा है, तो अभी जितने भी आईफोन्स हैं वो भाई अपने लाइटनिंग इसके पोर्ट के साथ ही आ रहे हैं। हो सकता है इन फ्यूचर लाइटनिंग पोर्ट खत्म हो जाए, type C to type C cable चाहिए होगी, तो आप उसके साथ भी ये सेम ट्रिक यूज़ कर सकते हैं। अब इसके बाद करना क्या होता है, यहाँ पर आइए आपको मैं दिखा देता हूँ। तो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हो जो भी आपकी फ़ोटोज़ वीडियोज़ जो भी आप अपना चाहते हो, तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पास कुछ वीडियोज़ हैं, कुछ फ़ोटोज़ हैं। तो मान लीजिए मैं इनमें से कुछ भी चाहता हूँ अपने pc में ट्रांसफ़र करना, जो कि ईजिली नहीं होता। अगर आप यहाँ पर देखेंगे जब भी आप इसको कनेक्ट करते हो अपने pc से, तो वहाँ पर आपको सिर्फ डी सी I am यानी कैमरे का फोल्डर मिलता है, उसके अलावा कोई भी फोल्डर नहीं मिलता है। और उसमें भी जो बड़ी फाइल्स होती हैं वो आपको आपके pc जो windows का है उसमें शो नहीं करती हैं। तो उसको कैसे करना है ये चीज़ देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो दस मिनट की वीडियो है ये वाली। अब मान लीजिए ये हो गया, तो आपको अगर मल्टीपल फाइल्स करनी है तो आप उनको सेलेक्ट कर सकते हो। सबसे पहले यहाँ पर सेलेक्ट का बटन देखने को मिल जाएगा, इसको क्लिक कर दीजिए। जो जो आपको फाइल चाहिए वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो, जितने भी चाहिए। मान लीजिए मैं सारी करना चाहता हूँ तो इन सभी को मैंने सेलेक्ट कर लिया है। अभी सारी सारी फाइल सेलेक्ट हो चुकी हैं। अब इसके बाद यहाँ पर गाइस शेयर का बटन होता है, तो इसको आपने क्लिक करना है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये सारी चीज़ें आ जाएंगे। अब थोड़ा सा हमको स्क्रॉल नीचे करना है, यहाँ पर लिखा हुआ है सेव टू फाइल्स, तो यहाँ पर आप देख सकते हो ऊपर लिखा हुआ है सेवनटीन आइटम सिलेक्टेड और यहाँ पर लिखा हुआ है सेव टू फाइल्स, तो इस पर आपने क्लिक कर देना है। जब आप इसके ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पर आप फोल्डर में पहुँच जाते हो। अब यहाँ पर आपको गाइस कई तरह के फोल्डर्स मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले यहाँ पर आ जाना है on my phone, on my iPhone. तो यहाँ पर ऑन my iPhone पे यहाँ पर आपको आई मूवी का मिल जाएगा। अगर आई मूवी नहीं दिखता है तो यहाँ पर जितने भी आपके फोल्डर्स होते हैं वो सारे शो कर जाते हैं। अब मान लीजिए आई मूवी का नहीं दिख रहा तो यहाँ पर सर्च का ऑप्शन है, तो वहाँ से आप सर्च करके आई मूवी सर्च कर लीजिएगा, तो वहाँ पर आपको आई मूवी का फोल्डर दिख जाएगा। अब इस फोल्डर के ऊपर आपने क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपने एक न्यू फोल्डर क्रिएट करना है। जितनी बार भी आप अपनी फाइल को सेव करोगे आपको उतनी बार एक न्यू फोल्डर ही क्रिएट करना चाहिए, क्योंकि अगर आप डायरेक्ट यहाँ पर फाइल्स अपनी यहाँ पर सेव कर दोगे तो बार बार वो नहीं सही रहता है। तो अरेंजमेंट करने के लिए आपको न्यू फोल्डर बनाना होगा।
तो दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर लेना है। थ्री डॉट्स के ऊपर आपने क्लिक करना है और न्यू फोल्डर के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आप इसको कोई भी नाम दे सकते हो, जैसे कि मान लीजिए मैं यहाँ पर नाम देता हूँ ए, बस ये मैंने नाम दे दिया है। और इसके बाद आप जब यहाँ पर बैक में जाते हो तो ये फोल्डर क्रिएट हो चुका है। अब यहाँ पर आपको सेव कर देना है, तो जो भी आपकी 17 आइटम्स है यहाँ पर सेव हो जाएंगी। तो सेव के बटन पर मैंने क्लिक कर दिया है और ये सारी की सारी वहाँ पर सेव हो गई हैं ए फोल्डर के अंदर। अगर ये चीज़ आपको स्टेप समझने में थोड़ी सी दिक्कत हुई है तो आप इस वीडियो को दोबारा देख सकते हो। तो वहाँ पर बैक बटन दबाना होता है आ, नाम देने के बाद, कई बार वहाँ पर चीज़ें आपको शो नहीं करती हैं तो बैक बटन दबाते हो तो वो चीज़ आपकी हो जाती है। अब आपको इसको कनेक्ट कर लेना है अपने pc से, बट यहाँ पर आपको एक चीज़ और ध्यान देनी होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो गाइज, ये जो मेरी टाइप सी और ये लाइटनिंग केबल है, यहाँ पर गाइज कहते तो हैं कि ये 360 डिग्री है कि इधर से लगाओ या इधर से लगाओ कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बट फ़र्क पड़ता है। मैंने ये चीज़ में देखा है, तो कई बार मेरे को यहाँ पर शो नहीं करता है। स्पेशली आपको मैं चीज़ दिखाता हूँ, तो मैंने यहाँ पर निशान लगा लिया है, जैसे कि आप देख सकते हो मेरे को ये लगाना है अपने मोबाइल में, और यहाँ पर भी देखोगे जो pc में कौन सा साइड लगाना है मैंने, तो उसका भी मैंने यहाँ पर निशान लगाया हुआ है। ये आपको ब्लू ब्लू कलर का आपको पेन का दिख जाएगा निशान यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। तो ये चीज़ आपको भी प्रॉब्लम दे सकता है, आपको प्रॉब्लम ना हो इसलिए मैं अभी बता दे रहा हूँ। तो ये वाला जो निशान है गाइज, इसको मैं अपने यहाँ पर लगा के दिखा देता हूँ अपने, जो मैंने ये निशान लगाया हुआ है ये मैं अपनी तरफ रखता हूँ। और यहाँ पर आपका जो pc है, यहाँ पर आपको टाइप सी पोर्ट दिख जा रहा है, तो यहाँ पर आप लगा दीजिए। यहाँ पर अगर आपको शो नहीं करता है तो वह चीज़ आपको दिख जाएगी। और अब इस चीज़ को भी दोबारा से यहाँ पर आप देख सकते हो, जो ये मैंने निशान लगाया हुआ है इसको मैं ऐसे लगा लेता हूँ। अब इसके बाद क्या करना है, ये कनेक्ट हो जाएगा। कनेक्ट हो जाएगा तो आपको यहाँ पर भी मैसेज आ जाएगा, वहाँ पर भी मैसेज आ जाएगा, पॉपअप हो जाता है। अब करना क्या है गाइज, इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर Apple iPhone select to choose what happen with this device, ये आ जाएगा। अब आपको गाइज यहाँ पर pc में एक और चीज़ भी चाहिए होती है, वो चीज़ भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर गाइज माइक्रोसॉफ्ट स्टोर होता है pc में आपके, तो यहाँ पर आप देख सकते हो माइक्रोसॉफ्ट स्टोर, तो इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है, यहाँ पर जाना है और यहाँ से गाइज itunes नाम का सॉफ्टवेयर है वो डाउनलोड कर लेना है। अब कई लोग कहेंगे भाई itunes जो अब कोई मतलब नहीं है, बट आपको चाहिए होगा क्योंकि उसके थ्रू ही आपकी जो ये फाइल्स हैं वो ट्रांसफ़र होने वाली हैं। तो ये देख सकते हो itunes नाम से आ जाएगा, तो इसको आपने इंस्टॉल कर लेना है। ये है itunes, तो मेरा यहाँ पर इंस्टॉल हुआ पड़ा है, तो मैं डायरेक्ट इसको ओपन करने करने वाला हूँ। तो इसको मैंने ओपन कर लिया है। अब इसको ओपन करने के बाद जब आप इसको ओपन करते हो तो ये कुछ ऐसा यहाँ पर आपको शो कर जाता है। जब ये चीज़ आपको ऐसी शो करेगी तो उसके बाद आपको दिखाता हूँ मैंने क्या करना है। अब आपको अगर यहाँ पर आपने बाद में खोला है तो एक बार फिर से अपने मोबाइल को आप देख सकते हो यहाँ पर इसने डिटेक्ट कर लिया है, मैंने अभी दोबारा कुछ भी नहीं किया। और इसको काट दीजिए, यहाँ पर एक्स के निशान पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर गाइस देखो जो ये मोबाइल का आइकन शो कर रहा है ये आपको मोबाइल का आइकन शो कर रहा है, इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके से पूरी की पूरी स्क्रीन ओपन हो जाएगी। अब पूरी पूरी स्क्रीन के बाद यहाँ पर आपको फाइल शेयरिंग का ऑप्शन भी शो करेगा, फाइल शेयरिंग। तो इसके बाद इस पर आपने क्लिक कर देना है फाइल शेयरिंग के ऑप्शन पर। अब यहाँ पर आप देख सकते हो आई मूवी लिखा हुआ है, आई मूवी। यहाँ पर बाकी चीज़ें भी आप देखेंगे तो वो भी आपको शो कर जाएंगी। वी एल सी मैंने अलग से डाउनलोड किया था इसलिए किया था। तो यहाँ पर हमने आई मूवी के अंदर जो भी किया था इस पर आप क्लिक करेंगे तो हमारे सारे के सारे फोल्डर शो कर जाएंगे। तो यहाँ पर ए नाम का फोल्डर जो हमारा है वो शो कर जा रहा है और यहाँ पर देख सकते हो ए फोल्डर का यहाँ पर three point one five G B ये डाटा है। ये तो सिर्फ मैंने आपको एग्जांपल के लिए सिर्फ इतना सा करके दिखाया है। आप चाहें तो इसमें बीस जी बी की जो फाइल्स हैं वो भी ट्रांसफ़र कर सकते हो ईजिली इस मेथड के थ्रू। तो आपको अगर इस मेथड के थ्रू करना है तो ईजिली आपको ये वाली फाइल्स भी हो जाएंगी। तो यहाँ पर मैं कर देता हूँ। अब इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है ए के ऊपर और यहाँ पर गाइस सेव का ऑप्शन दिख जाता है, ये सेव बटन। तो ये वाले सेव बटन पर आप, आपने क्लिक कर देना है। जब आप इस सेव बटन पर, इसीलिए मैंने आपको बताया कि आपको अलग अलग फोल्डर बनाने पड़ेंगे क्योंकि ये आपको जो अंदर की फाइल्स है उसको सिलेक्ट करने का ऑप्शन नहीं देता है। तो यहाँ पर आपको ऐसा ही करना पड़ेगा। तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और उसके बाद ये जो सेव का बटन है इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है। सेव के बटन पर क्लिक करोगे तो ये आपसे पूछेगा कि इसको कहाँ पर आपने सेव करना है। तो जहाँ पर भी आप सेव करना चाहो वहाँ पर आप सेव कर सकते हो। तो मान लीजिए मैं अपने गेम्स के फोल्डर में इसको सेव कर देता हूँ एक न्यू फोल्डर बनाकर। तो यहाँ पर मैं एक न्यू फोल्डर बना लेता हूँ और मैं इसको लिख देता हूँ ए बी। तो ए बी नाम से मैंने ये फोल्डर बना लिया है और इसके अंदर मैं इसको सेव करने वाला हूँ। तो सिलेक्ट फोल्डर के नाम पर आ जाएगा और यहाँ पर देखोगे ऊपर यहाँ पर copying files from iPhone 13 show कर रहा है और ये आप देख सकते हो गाइस ये स्पीड ये कॉपी हो रही हैं, जो भी आपके उसमें फोल्डर में फाइल्स थी वो यहाँ से कॉपी हो रही हैं। तीन जी बी की फाइल्स हैं, बहुत तेज़ी से यहाँ पर ट्रांसफ़र हो रही हैं। अगर आप wireless method यूज़ करते हो या कोई और मेथड यूज़ करते हो तो हो सकता है कि इतनी तेज़ी से वो आ, शेयर ना हो, बट यहाँ पर आप देख रहे हो कि काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से ये फाइल शेयर हो जा रही हैं अपनी और ये कॉपी हो रही हैं। ऐसा नहीं है कि आपकी पूरी फाइल मूव हो जाएंगी, आपके iPhone में तो सारी की सारी फाइल्स रहने ही वाली हैं, उसके अलावा यहाँ पर भी जो आपकी फाइल्स हैं वो शेयर हो जाने वाली हैं। तो ये देखिए बस ये भी हो जाएंगी और उसके बाद मैं सारी की सारी फाइल्स आपको दिखा दूंगा जो हमारे pc में आ जाएंगी और उसके बाद आप उनको यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर गाइज मैं आपको एक और टिप भी देना चाहूँगा। अगर आप अपनी फ़ाइल जो भी आपकी फ़ोटोज़ हैं उनको यूज़ करना चाहते हो यहाँ पर, और कोई भी जो हमारा फ़ोटोशॉप वगैरह सॉफ्टवेयर है वहाँ पर भी यूज़ करना चाहते हो, तो जितनी भी आपकी iPhone 13 की कैमरा की सेटिंग होती है वहाँ पर एक सेटिंग होगी जहाँ पर आपकी जो H E I V O जो होता है, एच ई आई आपका हैवी एनकोडर वाला, उसको चेंज करके आप वहाँ पर J P G format select कर लीजिएगा, क्योंकि जो हमारी नॉर्मल iPhone जो हमारी करता है तो वो वाला जो एक्सटेंशन होती है भाई वो हमारी फ़ोटोशॉप वगैरह में काम नहीं करती, तो हमको उसको ट्रांस कन्वर्ट करना पड़ता है। तो वो चीज़ ना करनी पड़े तो हमारे लिए ज़्यादा अच्छा रहता है। तो ये चीज़ आप देख सकते हो काफ़ी तेज़ी से हमारी जो फाइल्स हैं वो ट्रांसफ़र हो जा रही हैं और यहाँ पर आपको बहुत ही ईजिली मेरे बात करते करते शायद ट्रांसफ़र लगभग हो चुकी हैं, अब ये हो जाएंगी तो मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ कि किस तरीके की हुई हैं। तो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी जो फाइल्स हैं वो ट्रांसफ़र हो चुकी हैं। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ जो हमारी फाइल ट्रांसफ़र हुई हैं। तो ये रहा गाइज़ हमारा ए बी नाम का फोल्डर और उसके अंदर हमारा जो ए फोल्डर था पूरा का पूरा ट्रांसफ़र हो चुका है। थ्री पॉइंट फोर्टीन जी बी यहाँ पर आपको देखने को मिल जा रहा है। और ये सारी की सारी हमारी जो वीडियोज़ थी और ये हमारी सारी की सारी पिक्स जो आपने देखी थी वो हमारी सारी की सारी ट्रांसफ़र हो चुकी हैं। तो ये गाइज़ मेरा एक न्यू मसाजर था तो उसके मैंने थंबनेल क्लिक किया था, उसके लिए था ताकि ये हमको यहाँ पर इजीली शो कर जाए। ये मैं जेपीजी फॉर्मेट में ही करता हूँ ताकि अगर मेरे को एडिटिंग करनी है, कुछ भी करना है तो मेरे को किसी भी तरह की दिक्कत ना आए। तो हो सकता है कि आपको ये एक बार में समझ में ना आए, तो अगर एक बार में आपको ये चीज़ें समझ में नहीं आती हैं तो आप दोबारा से गाइज मेरी ये वाली वीडियो देख सकते हो। और अगर आपको कोई भी दिक्कत है तो आप मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। मेरे को ये चीज़ जरूरत पड़ती रहती है और मैंने देखा भाई ये बहुत ही अच्छी मतलब कि वीडियोज़ नहीं लोगों ने डाली हुई, स्पेशली हिंदी में तो बहुत ही कम होंगी। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। iPhone से जुड़ी और भी बहुत सी टिप्स एंड ट्रिक्स मैं शेयर करता रहता हूँ। अगर कोई भी मेरे को प्रॉब्लम आती है तो उसकी भी मैं वीडियो बना के डाल देता हूँ। और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आई है तो आप मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, तो मैं वो वीडियो भी आपके लिए बना दूंगा। सो आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज। जय हिंद, वंदे मातरम।